हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Cuet 2023 के बारे में। Cuet 2023 से संबंधित एक नोटिस निकल के आया है। पब्लिक नोटिस 29 जून 2023 को रिलीज़ हुआ है। तो इसमें बताया है आंसर की और क्वेश्चन पेपर से संबंधित जानकारी, जो कि आंसर की आपकी रिलीज़ हो गई है। जिन छात्रों ने Cuet 2023 का पेपर दिया था वो लॉगिन आईडी और पासवर्ड से लॉगिन करके अपना क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर सकते हैं और आंसर की, प्रोविजनल आंसर की यहाँ पे आप डाउनलोड कर सकते हैं और क्वेश्चन पेपर्स मैच करें आंसर की से कि कितने क्वेश्चन आपने सही किए हैं, कितने क्वेश्चन गलत हैं, आप चेक कर सकते हैं आंसर की से। और अगर आपको यहाँ पे ये भी बताया गया है कि अगर आपको लगता है कि आंसर की में कोई आंसर गलत है और आपने सही टिक किया हुआ है तो आप यहाँ पे चैलेंज भी कर सकते हैं। यहाँ पे हम डेट भी देखने वाले हैं कब से कब तक आप चैलेंज कर सकते हैं, कौन-कौन से फेस के जो है आंसर, आंसर की और क्वेश्चन पेपर यहाँ पे रिलीज़ कर दिए गए हैं, तो हम देखने वाले हैं। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं examination phase common university entrance test CUET UG 2023 phase first to phase nine की यहाँ पे जो आंसर की है रिलीज़ कर दी गई है। यहाँ पे ड्यूरेशन की बात करें तो 29 जून से 1 जुलाई 2023 यहाँ पे आप आंसर की चैलेंज कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आंसर की में कोई क्वेश्चन का आंसर है जो वो गलत है तो यहाँ पे आप चैलेंज कर सकते हैं। लास्ट डेट फॉर पेमेंट, यहाँ पे आपको पेमेंट भी करना होगा। अगर आप चैलेंज करते हैं तो कुछ जो फीस है यहाँ पे चार्ज है वो आपको यहाँ पे पेमेंट करना होगा। तो 1 जुलाई 2023 जो लास्ट डेट है पेमेंट करने की। यहाँ पे पेपर्स की बात करें तो for all papers conducted between phase one to phase nine, तो ये फेस वन से फेस नाइन के बीच जिन छात्रों का पेपर हुआ था उन सभी का ये आंसर की क्वेश्चन पेपर यहाँ पे रिलीज़ कर दिया गया है। अपनी लॉगिन आईडी पासवर्ड से लॉगिन करके देख सकते हैं। केवल यहाँ पे आप जो बात करें तो 29 से 1 जुलाई के बीच ही आप क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर सकते हैं, आंसर की चैलेंज कर सकते हैं। इसके बाद आप क्वेश्चन पेपर डाउनलोड नहीं कर पाएंगे। जो आपके लॉगिन आईडी पासवर्ड है उस पर आप लॉगिन करके देखेंगे तो भी आप डाउनलोड नहीं कर पाएंगे, रिमूव कर दिए जाएंगे Cuet 2023 जो Samarth dot A C dot in की वेबसाइट है उस पर से। तो जो भी आप क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करना चाहते हैं तो अभी आप क्वेश्चन पेपर भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो I hope video informational लगी होगी। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसे इन्फॉर्मेशनल वीडियोस मिलती रहे।